हेलो फ्रेंड्स, आज के रिवीजन लेक्चर में हम Registration chapter है उसको रिवाइज करेंगे, ठीक है। हम इस चैप्टर को टू पार्ट में डिवाइड कर लेते हैं। फर्स्ट पार्ट कॉन्सेप्चुअल होगा और सेकंड पार्ट प्रोसीजरल रहेगा, ठीक है। तो कॉन्सेप्चुअल पार्ट है उसमें हम Section 22 से Section 24 है वो कवर करेंगे, और प्रोसीजरल पार्ट है उसमें हम Section 25 से Section 30 है वो कवर करेंगे, ठीक है। तो हम जो फर्स्ट पार्ट है कॉन्सेप्चुअल वो स्टार्ट करते हैं। तो चैप्टर स्टार्ट करने से पहले हम एक example है वो समझ लेते हैं, ठीक है। जैसे कि ये एक फैमिली है और इस फैमिली में फाइव मेंबर है, ठीक है। अब क्या है कि ये फाइव मेंबर हैं, इनका अपना अपना बिजनेस है और अपने अपनी इनकम कमाते हैं, ठीक है। और क्या है कि जो फाइव मेंबर हैं इनको टैक्स है वो देना होगा यदि इस फैमिली की जो इनकम है वो ट्वेंटी लाख रुपीस से एक्सीड हो जाए, यानी कि जो मेंबर है उनकी इनकम हम कंसिडर नहीं करेंगे। मेंबर की इनकम चाहे भले ही दस रुपये हो या किसी मेंबर की इनकम दस लाख रुपए हो, हमें क्या चाहिए, हमें अगर फैमिली की इनकम अगर ट्वेंटी लाख रुपीस एक्सीड हो जाएगी तब क्या होगा कि जो मेंबर है एवरी मेंबर उनको टैक्स देना होगा अपनी अपनी इनकम पर, ठीक है। अब क्या है कि आगे क्या है कि अगर इनमें से कोई भी अगर एक मेंबर है, अगर वो स्पेशल कैटेगरी का है, स्पेशल कैटेगरी का क्या है, बस आप ये समझिए कि स्पेशल कैटेगरी का कोई मेंबर है, अगर कोई मेंबर स्पेशल कैटेगरी का है तब क्या होगा कि जो फैमिली की जो इनकम टैक्स स्लैब थी जो ट्वेंटी लाख रुपीज़ थी वो रिड्यूस होकर टेन लाख हो जाएगी। यानी अगर अब फैमिली की इनकम टेन लाख रुपीज़ एक्सीड हो जाएगी तब एवरी मेंबर को टैक्स देना होगा, ठीक है, अपनी अपनी इनकम पर। यानी एक मेंबर भी अगर स्पेशल कैटेगरी में फॉल कर जाएगा तब क्या होगा, फैमिली की इनकम ट्वेंटी लाख से रिड्यूस होकर टेन लाख पर हो जाएगी जो टैक्स स्लैब है, ठीक है। अब आगे देखिए, आगे क्या है कि इनमें से एक मेंबर ऐसा है कि जिसका बिजनेस है वो एग्जेम्प्ट कैटेगरी का है, ठीक है। तो अगर वो एग्जेम्प्ट कैटेगरी का अगर उसका बिजनेस है तब क्या है कि उसकी इनकम भी एग्जेम्प्ट होगी। तो उसकी इनकम एग्जेम्प्ट होगी मतलब कि जब भले ही फैमिली की इनकम है वो ट्वेंटी लाख रुपीज़ या टेन लाख की स्लैब अप्लीकेबल हो तो टेन लाख रुपीज़ है उससे एक्सीड करती हो, लेकिन जो एग्जेम्प्ट वाला बिजनेस है उसकी इनकम है वो एग्जेम्प्ट होगी, ठीक है, और बाकी चार मेंबर टैक्स देंगे। नेक्स्ट आगे देखिए, अगर इनमें से एक मेंबर ऐसा है जो क्या है कि जिसका बिजनेस सट्टेबाजी का है, तो अगर इसका सट्टेबाजी का बिजनेस है तो उसको हर केस में टैक्स देना होगा, चाहे भले ही फैमिली की इनकम ट्वेंटी लाख रुपीज़ या टेन लाख रुपीज़ अप्लीकेबल हो, उससे रेट उससे कम ही क्यों ना हो, लेकिन जो ये सट्टेबाजी वाला बिजनेस है उसको टैक्स देना होगा, ठीक है, ठीक है। अब आगे देखिए, इनमें से जो एक मेंबर है ये मेंबर ऐसा है कि इसकी जो इनकम है वो सरकार के बताए हुए कुछ तरीके हैं उससे वो उस तरीके से इनकम जनरेट कर रहा है, यानी उसका बिजनेस है, ये जो ये मेंबर है इसका बिजनेस है वो सरकार के बताए हुए तरीके से इनकम जनरेट कर रहा है। तब क्या होगा कि इसकी जो टैक्स रेट की जो स्लैब है खाली इस बिजनेस के लिए, यानी ये बिजनेस ही सिर्फ सरकार के बताए हुए तरीके से बिजनेस कर रहा है, तो इसके लिए जो मतलब कि जो टैक्स है वो उसको तभी देना होगा अगर फैमिली की इनकम 40 लाख रुपए से एक्सीड हो। यानी ये जो पर्सन है इसके लिए तो हम 40 लाख देखेंगे और जो बाकी पर्सन है उसके लिए 20 लाख देख के चलेंगे, क्योंकि सिर्फ यही पर्सन सरकार के बताए हुए तरीके से क्या कर रहा है, बताए हुए तरीके से इनकम कमा रहा है, ठीक है। तो हम देखें तो इसमें हम देखेंगे तो हमें पता चलता है कि एक टैक्स स्लैब रेट 20 लाख रुपीज़ की है, एक 10 लाख रुपीज़ की है, एक 40 लाख रुपीज़ की है और एक है जो एग्जेम्प्ट है और एक है जिसको मतलब कि हर केस में ही टैक्स देना होगा, ठीक है। अब देखिए, अब ये जो chapter है इस chapter में हम टोटल 3 सेक्शन पढ़ेंगे, section 22, section 23, section 24। Section 22 है वो अप्लीकेबिलिटी बारे में बताता है कि कब GST में Registration कराना होगा, कब GST में Registration है उसके लिए हम लाइबल होंगे, ठीक है, वो Section 22 है वो बताता है। Section 23 Exemption के बारे में बताता है कि हम GST में Registration के लिए एग्जेम्प्ट हैं, कब हम GST में Registration के लिए एग्जेम्प्ट होंगे वो Section 23 बताता है। Section 24 है वो कंपलसरी बताता है कि मतलब कि आपको मैंडेटरी Registration कराना ही होगा हर केस में, ठीक है, यहाँ पर हम कोई लिमिट नहीं देख के चलेंगे, ठीक है। अब क्या है जो Section 22 जो Section 22 जो अप्लीकेबिलिटी बारे में बताता है कि GST में Registration के लिए एक मॉनेटरी लिमिट है, अगर उस लिमिट को क्रॉस कर जाते हो तो आपको Registration कराना होगा, वो 20 लाख रुपीज़ है। लेकिन इसकी भी एक्सेप्शन है, इसकी एक्सेप्शन क्या है, एक 10 लाख रुपीज़ है और एक है एक्सेप्शन 20 लाख रुपीज़। ये दो एक्सेप्शन है इस मॉनेटरी लिमिट 20 लाख रुपीज़ की, ठीक है। ये chapter का overview था, ठीक है। अब क्या है कि हमने जो example किया था उसको हम अब GST पर्पज से रखते हैं, ठीक है। तो देखिए जैसे कि एक कंपनी है, इस कंपनी का नाम है रिलायंस, रिलायंस इंडस्ट्रीज है, ठीक है। और इसके 5 स्टेट है, ये ये 5 स्टेट में बिजनेस है, ठीक है, ये 5 स्टेट में रिलायंस के बिजनेस है। अब क्या होगा कि जो रिलायंस है इसके जो पांचों स्टेट में बिजनेस है, इन पांचों स्टेट को GST में Registration कराना होगा। कब? यदि इस रिलायंस का एग्रीगेट टर्नओवर है वो 20 लाख रुपीस से एक्सीड कर जाए, ठीक है, 20 लाख रुपीस से एक्सीड कर जाए। अब इस रिलायंस का एग्रीगेट टर्नओवर कैसे कैलकुलेट होगा? वो होगा ये जो पांचों स्टेट के जो बिजनेस है उनका जो एग्रीगेट टर्नओवर उनका टोटल करेंगे और उनका टोटल करने के बाद रिलायंस का एग्रीगेट टर्नओवर आएगा और वो 20 लाख रुपए से एक्सीड होगा, तब हम बोलेंगे कि जो ये पांचों स्टेट है उनको GST में Registration कराना होगा, ठीक है।
अब क्या है कि इस 20 लाख की एक्सेप्शन है 10 लाख रुपीज़, यानी अगर इन पांचों स्टेट में से अगर एक स्टेट भी अगर स्पेशल कैटेगरी वाला स्टेट है तब क्या होगा कि जो 20 लाख रुपीज़ की जो थ्रेशोल्ड लिमिट है वो रिड्यूस होकर 10 लाख पर आ जाएगी। यानी अब हम क्या करेंगे, हम चेक करेंगे कि अगर रिलायंस का एग्रीगेट टर्नओवर 10 लाख रुपीज़ से एक्सीड है तब क्या होगा, ये पांचों स्टेट को GST में Registration कराना होगा, ठीक है। लेकिन क्या होता है कि जैसे कि मतलब कि ये स्टेट है, ये स्टेट, ये दिल्ली, ये स्टेट है दिल्ली का, ठीक है। अब क्या हुआ, इस स्टेट में जो बिजनेस है वो क्या है कि एग्जेम्प्ट Supply करता है, सिर्फ ओनली एग्जेम्प्ट Supply करता है, यानी वो Section 23 है उसमें फॉल करता है। अगर ये Section 23 में फॉल करता है तब क्या होगा, इसके लिए जो लिमिट थी 20 लाख की, 10 लाख की, वो हम देखेंगे नहीं, इसको हम GST से एग्जेम्प्ट कर देंगे, ठीक है। इसको Registration कराने की कोई ज़रूरत नहीं है। आगे देखिए, ये स्टेट है जैसे राजस्थान में ये स्टेट, ठीक है, ये स्टेट है वो Section 24 में फॉल करता है, ठीक है, Section 24 उसमें फॉल करता है। तो Section 24 में फॉल करता है मतलब कि इसको कंपलसरी Registration कराना होगा। तो मतलब कि इसके लिए जो लिमिट थी 20 10 लाख की, हम इसको देख के नहीं चलेंगे, इसको मैंडेटरी Registration कराना होगा, ठीक है। अब आगे देखिए कि एक स्टेट है जैसे यूपी, अब यूपी स्टेट में जो बिजनेस है, अब यूपी स्टेट में जो बिजनेस है वो क्या है कि जो सरकार ने एक नोटिफिकेशन इश्यू किया था, नोटिफिकेशन नंबर 10/2019 था, उसमें सरकार ने कुछ कंडीशन बता रखी है कि अगर आप वो कंडीशन है अगर फुलफिल करते हो तब क्या होगा, सिर्फ आपके लिए, सिर्फ आपके लिए, यानी आपको किसी और स्टेट से मतलब नहीं है, सिर्फ आपके लिए अगर आप फुलफिल करते हो तब क्या होगा कि आपके लिए जो मतलब कि एग्रीगेट टर्नओवर की जो लिमिट है वो क्या होगी, 20 लाख से बजाय 40 लाख कंसिडर की जाएगी। यानी अगर आपकी रिलायंस का अगर एग्रीगेट टर्नओवर 40 लाख होगा तभी आपको GST में Registration कराना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम 40 लाख रुपीस कंसिडर करके चलेंगे, ठीक है। तो हम इसको एक example है उसे समझते हैं। देखिए जैसे कि जनरल Section Section 22 है वो क्या बोलती है कि अगर आपका एग्रीगेट टर्नओवर है 20 लाख से एक्सीड है तो आपको GST में Registration कराना होगा, ठीक है। तो मतलब कि जैसे एक रिलायंस है उसके दो स्टेट बिजनेस, एक दिल्ली में और एक यूपी में। उसकी जो एग्जाम Supply है वो 1 लाख रुपीज़ है दिल्ली में और टैक्सेबल Supply 10 लाख रुपीज़, ऐसे ही यूपी में एग्जाम Supply, ठीक है। अब क्या होगा कि हम एक बार के लिए बस इनवर्ट Supply उसको हम कंसिडर करते नहीं एग्रीगेट टर्नओवर, अभी हमने डेफिनेशन नहीं समझी, हम सिर्फ इतना समझते हैं कि ये जो टोटल है इसका एग्रीगेट टर्नओवर है, ठीक है। तो मतलब कि इसका एग्रीगेट टर्नओवर कैसे निकलेगा, दिल्ली का एग्रीगेट टर्नओवर और यूपी का एग्रीगेट टर्नओवर का टोटल करेंगे तो इसका एग्रीगेट टर्नओवर कितना होता है, 35 लाख रुपीज़।
25 लाख रुपीज़ इसका एग्रीगेट टर्नओवर होता है। तो इसका एग्रीगेट टर्नओवर कितना है, 25 लाख रुपीज़। तो मतलब 20 लाख रुपीज़ एक्सीड है, तो 20 लाख रुपीज़ एक्सीड है तो दिल्ली वाले स्टेट है उसको Registration कराना होगा और ऐसे ही यूपी वाले स्टेट को कराना होगा। लेकिन हमने क्या देखा था, यूपी वाला स्टेट है वो सिर्फ ओनली एग्जाम Supply करता है, तो एग्जाम Supply करता है तो इसको Section 23 में फॉल करता है, तो इसको Registration कराने की जरूरत है नहीं, तो मेरे सिर्फ सिर्फ ओनली दिल्ली वाले स्टेट को Registration कराना होगा, ठीक है। इसकी एक्सेप्शन क्या थी, 10 लाख रुपीज़। तो 20 लाख रुपीज़ की फर्स्ट एक्सेप्शन क्या थी, 10 लाख रुपीज़, ठीक है। तो दिल्ली वाला स्टेट है और स्पेशल कैटेगरी में जो स्टेट है, तो दिल्ली वाला जो स्टेट है उसमें उसमें टोटल एग्रीगेट टर्नओवर कितना है उसका 10 लाख रुपीज़, और स्पेशल कैटेगरी वाले स्टेट कितना है 4 लाख रुपीज़। तब टोटल एग्रीगेट टर्नओवर कितना हो गया, 14 लाख रुपीज़, ठीक है। तो मतलब कि 10 लाख रुपीज़ से एक्सीड है और 10 लाख रुपीज़ से एक्सीड है, तब क्या होगा कि मतलब कि इसको भी Registration कराना होगा और इसको भी Registration कराना होगा, क्योंकि यहाँ पर जो थ्रेशोल्ड लिमिट है वो 20 लाख रुपीज़ से रिड्यूस होकर कितनी हो जाएगी, 10 लाख हो जाएगी, ठीक है। और अब exception number two, exception number two में क्या है, 40 लाख रुपीज़ लिमिट देख के चलेंगे, ठीक है। अब क्या होगा कि इसमें दो स्टेट हैं, दिल्ली और यूपी। अब क्या है कि जो यूपी वाला स्टेट है वो तो क्या है कि जो गवर्नमेंट का जो नोटिफिकेशन नंबर 10 है उसकी जो कंडीशन फुलफिल करता है और ये फुलफिल नहीं करता, तो सिर्फ इसके लिए ही चेक करेंगे 40 लाख रुपीस, ठीक है। तब क्या होगा कि जो इसका एग्रीगेट टर्नओवर, दिल्ली का एग्रीगेट टर्नओवर कितना है 12 लाख रुपीस और यूपी का कितना है 28 लाख रुपीस, तो टोटल एग्रीगेट टर्नओवर कितना हुआ 40 लाख रुपीस। तो मतलब कि 40 लाख रुपीस है वो एग्रीगेट टर्नओवर हुआ। अब क्या हुआ कि इसके लिए इसके लिए कितना एग्रीगेट टर्नओवर चेक करेंगे, क्योंकि ये तो कंडीशन फुलफिल नहीं करता, तो इसके लिए तो जनरल यानी 20 लाख रुपीस चेक करेंगे, तो इसके लिए 20 लाख रुपीस, तो मतलब कि इसका 20 लाख रुपीस एग्रीगेट टर्नओवर होगा और 20 लाख रुपीस एक्सीड है रिलायंस का, क्योंकि रिलायंस का एग्रीगेट टर्नओवर कितना है 40 लाख रुपीस यहाँ पर, तो 40 लाख रुपीस है, तो मतलब इसको Registration कराना होगा। जबकि यूपी वाला स्टेट है उसमें मतलब कि टोटल 28 लाख रुपीज, यूपी वाले स्टेट की कितनी लिमिट चेक होगी 40 लाख रुपीस, और 40 लाख रुपीस एक्सीड है नहीं, तो इसको Registration नहीं कराना होगा, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा जो chapter है वो हम रिवाइज करेंगे, ठीक है, क्योंकि हम इसमें एग्रीगेट टर्नओवर बार बार वर्ड यूज किया तो हम फर्स्ट ऑफ ऑल समझेंगे एग्रीगेट टर्नओवर क्या होता है, फिर हम समझेंगे कि Section 23 में कौन कौन से बिजनेस है जिसको एग्जेम्प्ट कर रखा है, फिर हम समझेंगे Section 24 है जिसको कंपलसरी Registration कराना होता है तो वो कौन से स्टेट होते हैं, और फिर जो नोटिफिकेशन नंबर 10 है उसकी क्या कंडीशन है वो समझेंगे, ठीक है, और जो स्पेशल कैटेगरी स्टेट है वो कौन कौन से होते हैं वो समझेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से हम अपने chapter है उसको पढ़ेंगे, ठीक है।